तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Sainik school entrance exam class six के हिंदी ग्रामर यानी कि व्याकरण का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है क्रिया और काल। और मैं आपको बता दूं कि क्रिया हमारा एक अलग चैप्टर है, काल जो है वो हमारा अलग चैप्टर है। तो दोनों चैप्टर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए हम, हम अपना चैप्टर क्रिया और काल उसको स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे Sainik school से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिलने वाले हैं।
आज का टॉपिक है हमारा क्रिया और काल। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो क्रिया है इसका मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्रिया का डिफिनीशन दिख रहा होगा और इसी डिफिनीशन से जो है वो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे हम क्रिया कहते हैं। किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे हम क्रिया कहते हैं। अगर कोई भी काम हमारा हो रहा है तो उसको हम क्रिया बोलते हैं। कोई भी काम, जैसे मैं आप एग्जाम्पल देखें, खाना हमारा क्या है, खाना एक काम है ना, तो ये हमारा क्रिया हो जाएगा। पीना हमारा काम है एक, तो ये क्रिया हो जाएगा। उठना ये हमारा क्रिया हो जाएगा। बैठना क्रिया हो जाएगा। हंसना क्रिया हो जाएगा। रोना, होना, ये जो है ये सारे हमारे क्रिया होते हैं। सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ कि कोई भी शब्द जिसके लास्ट में ना लगा हुआ है उसको हम क्रिया बोलते हैं। जैसे मैं पढ़ना, खाना, पीटना, सोना, दौड़ना, ये जो सारी चीज़ है वो हमारे क्रिया हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्रिया, क्रिया भी विकारी शब्द है। तो क्रिया जो है ना वो हमारा विकारी शब्द है। इसके रूप लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार बदलते रहते हैं। वाक्यों में इसका प्रयोग। तो देखिए क्रिया जो है हमारा वो एक विकारी शब्द है, मतलब कि लिंग के, मतलब कि स्त्रीलिंग के लिए ये जो है हमारा वो चेंज हो जाएगा और पुल्लिंग के लिए चेंज होगा। जैसे में वह खाना खाती है, वह खाना खाता है, तो ये जो है देखिए खाना खाता खाती, तो ये जो है हमारा वो क्या है, विकारी शब्द है। अब हम आगे देख लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं, मैं फिर से आपको क्रिया, कोई भी काम हमारा हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम क्रिया बोलते हैं। जैसे मैं खेलना, खेलना क्या है, एक काम है, तो ये हमारा क्रिया होगा। आगे देखिए पढ़ना एक काम है, तो ये भी हमारा क्रिया हो जाएगा। चलना हमारा एक काम है, तो ये भी जो है वो हमारा क्रिया हो जाएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो क्रिया के अब हम भेद देख लेते हैं। तो क्रिया के दो ही भेद होते हैं, एक होते हैं सकर्मक क्रिया और दूसरा होता है हमारा अकर्मक क्रिया। अब हम जान लेते हैं सकर्मक क्रिया क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस क्रिया के साथ कर्म हो, हो या कर्म के रहने की संभावना हो उसे हम सकर्मक क्रिया बोलते हैं। अब ये सकर्मक क्रिया में ना आपको कर्म देखने का, कर्म जो है वो आपको दिखेगा या कर्म के रहने का जो है वो संभावना आपको दिखेगा। जैसे मैं खाना हो गया, पीना, पढ़ना, लिखना, गाना बजाना, मारना पीटना। अब ये जो सारा चीज़ है वो आपको आगे समझ में आएगा। देखिए वह आम खाता है, वह आम खाता है, तो यहाँ पे आप सवाल पूछिएगा कि वह क्या खाता है, तो आम खाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है दो सेकेंड, यहाँ पे खाने का काम, किसको खाने का काम किया जाता है, वह आम खाता है। तो खाने का काम किसको, किस पे, मतलब खाने का जो कर्म है वो हमारा क्या है, प्रभाव किस पे पड़ रहा है, तो आम पे। तो ये जो है हमारा वो क्या होगा, ये जो है हमारा वो हो जाएगा सकर्मक क्रिया। जैसे मैं वह बुक पढ़ता है, सिंपल सा, वह किताब पढ़ता है, तो वह क्या पढ़ता है, किताब पढ़ता है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको क्रिया पढ़ा रहा हूँ, तो मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, क्रिया पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि क्या अगर लगा के आप क्वेश्चन कीजिएगा सकर्मक क्रिया में तो आपके आंसर मिल जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब अकर्मक क्रिया में क्या होता है, इसमें आपको कर्म देखने को नहीं मिलेगा, कर्म आपको देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा। जैसे मैं देखिए मेरे हाथ खुजलाते हैं, अब मैं आपसे पूछूं कि क्या, यहाँ पे देखिए मेरे हाथ खुजलाते हैं, लड़का सोता है, गाड़ी दिखाई देती है, सूरज निकलता है। अब यहाँ पे देखिए लड़का क्या सोता है, आप एक सिंपल सा, लड़का सोता है, यहाँ पे आपको कर्म दिखाई नहीं दे रहा है, गाड़ी दिखाई देती है, क्या दिखाई देती है, है? तो यहाँ पे देखिएगा कि आपको क्या जो है आपको ना कर्म देखने को नहीं मिलेगा, कर्म जो है कर्म देखने को नहीं मिलेगा। कर्म क्या होता है मैं आपको बता दूं, कर्म मैं आपको बता दूं, क्रिया का प्रभाव जिस पे पड़ रहा है उसे हम क्या बोलते हैं, उसको हम कर्म बोलते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देख सकते हैं कि खाने का प्रभाव किस पे पड़ रहा है, आम पे पड़ रहा है, तो ये जो है हमारा क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्या हो जाएगा, जिसके पास कर्म न हो, सोता, दिखाई, सूरज निकला। तो यहाँ पे देखिएगा सूरज निकला, बस सिंपल सा, यहाँ पे आपको कोई भी जो है वो कर्म देखने को नहीं मिलेगा। साथ में यहाँ पे भी आपको कर्म देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो है वो हमारे क्या हो गए, ये जो है वो हमारे हो गए अकर्मक क्रिया। अब हम क्या करते हैं, अब हम चल लेते हैं काल पढ़ते हैं। तो देखिए काल को, काल क्या होता है, क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने के समय का बोध है। तो काल क्या कराता है, हमें समय का बोध करवाता है। जैसे मैं पढ़ता है, पढ़, पढ़ा था, पढ़ेगा। यहाँ पे देखिएगा पढ़ता है क्या बताता है, पढ़ रहा है, पढ़ता था मतलब कि पढ़ता था, अभी पढ़ नहीं रहा, पढ़ा था, पढ़ेगा मतलब कि फ्यूचर में पढ़ेगा। तो ये जो है वो हमारा क्या बताता है, ये जो काल जो है वो हमें समय बताता है। जैसे मैं राजू स्कूल जा रहा है, तो राजू जो है वो स्कूल अभी जा रहा है, क्या बोला जा रहा है, प्रेजेंट टेंस का बात क्या हो, हो रहा है, क्या स्कूल जा रहा है प्रेजेंट में। राजू स्कूल गया था, गया था मतलब कि पास्ट हो गया, गया था। राजू स्कूल जाएगा, ये जो है क्या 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 बता रहा है, भविष्य बता रहा है। गया था मतलब कि बीत गया, जा रहा है मतलब कि वर्तमान जो है ये हमारा बताता है। अब देखिए इसी से जो है वो हमारा जो काल है वो तीन प्रकार का होता है, एक वर्तमान, भविष्य और जो है हमारा वो भूतकाल। तो सबसे पहले हम जानते हैं वर्तमान काल क्या होता है। तो क्रिया के जिस रूप से चल रहे समय का बोध हो, चल रहे समय का बोध हो, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम वर्तमान काल कहते हैं। जैसे मैं पढ़ता है, पढ़ता है क्या बता रहा है, पढ़ता है मतलब कि पढ़ता है, पढ़ रहा है मतलब कि अभी भी जो है ये पढ़ रहा है, वर्तमान समय चल रहा है। पढ़ता है मतलब कि वो पढ़ रहा है। आपसे कोई पूछता है कि तुम क्या करते हो, तो मैं पढ़ता हूँ, तो आप पढ़ रहे हैं ना अभी, और अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ये क्या होगा, ये हमारा वर्तमान काल हो गया। अब देखिए भूतकाल यानी कि क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का पता चले, बीते हुए समय का पता चले, उसे हम भूतकाल बोलते हैं। जैसे मैंने पत्र लिखा था, क्या है, मैंने पत्र लिखा था, तो लिखा था बीते हुए समय में। मोहन ने गीत गाया, मोहन ने गीत गाया, खत्म, भूतकाल हो गया, तो इसी को हम बोलते हैं भूतकाल। अब आगे हम जाते हैं भविष्य का, तो इसे क्या होता है, आने वाले समय का बोध हो। जैसे मैं वह शाम को खेलेगा, क्या है, न वो खेला है न खेल रहा है, वो खेलेगा, क्या बोल रहा है, आने वाले समय में, मतलब कि शाम अभी नहीं हुआ है, होगा तब ये जो है वह खेलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि क्या जो है ये जो है वो बहुत ही ज़्यादा आसान चैप्टर था, आपको आसानी तरीका से समझ में आ गया होगा। मैं आशा करता हूँ कि ये जो सारा चैप्टर है वो आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी तरीके से समझ में आ गया होगा। सकर्मक क्रिया मैं आपको फिर से बता देता हूँ। तो देखिए सकर्मक क्रिया में क्या होता है, मैं बोल दूँ कि इसमें होता है आपको कर्म देखने को मिलेगा, मतलब कि कोई व्यक्ति है ना जो हमारा क्रिया का प्रभाव जिस पे पड़ रहा है ना वो देखने को मिलेगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, आम पे जो है वो क्रिया का प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि खाने का प्रभाव किस पे पड़ रहा है, तो खाने का प्रभाव जो है वो आम पे पड़ रहा है। तो ये जो है हमारा वो क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया में क्या, इसमें आपको ना कर्म दिखाई नहीं देगा, क्या है, कर्म जो है वो आपको दिखाई नहीं देगा। यहाँ पे मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ। जैसे मैं देखें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे निकला हो गया, सोता हो गया, और क्या है ये जो हमारा वो क्या है, खुजला था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कर्म देखने को नहीं मिलेगा। अब बहुत सारे बच्चे को लग रहा होगा, मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे बच्चे को लग रहा होगा, यहाँ पे सिंपल सा तरीका से मैं बता, बता दूं कि हाथ जो है हमारा वो क्या है, कर्म है। नहीं, हाथ हमारा कर्म नहीं है, करता है। लड़का क्या है, करता है। गाड़ी क्या है, करता है। जो कार्य जिस जो कार्य कर रहा है, जिसके बारे में बोला जा रहा है, वो हमारा करता हुआ। जैसे में हाथ जो हमारा क्या हुआ, करता हुआ, लड़का करता हुआ, गाड़ी करता हुआ, सूरज जो है वो करता हुआ। इसलिए आपको ध्यान यहाँ पे क्या करना है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
तो यहाँ पे हमारा चैप्टर क्रिया और काल जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। तब तक मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल को इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और आपको हमारे चैनल पे Sainik school से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिल जाएंगे। आपको चैनल पे सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिलने वाले हैं। आप जाइए देखिए, मैथ के भी वीडियो आपको मिलेंगे, हिंदी के भी वीडियो मिल रहे हैं आपको, इंग्लिश के भी वीडियो मिल जाएंगे और साथ ही साथ रीजनिंग के भी वीडियो मिल जाएंगे। चैनल पे जाइए, आपको सारा वीडियो देखिए और अपनी तैयारी को मजबूत कीजिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे से कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर।